जब मोधी जी आप ही बताओ कुछ ज़्यादा ही दिन पहले अपना लोग सहर से काम से छुट्टी लेके गाउ में नहीं जा रहे हैं रावल तुम्हें जल्दी नहीं लगरा है क्योंकि अब दिवाली के बहुत ही कम दिन बची ही और दिवाली की चुट्टी लेकर इसलिए मैं घर जा रहा हूँ कि घर पे बहुत सारी तयारी करना है और इस साल में एक बार दीवाली का त्युहार आता है मैं तो अच्छी तरीके से इस दीवाली के त्युहार को मनाना चाता हूँ लेगल मोजे जी एक बात कहूँ रावल बिल्कुल सही गहरा है अभी तो दीवाली के दस्वारा देन है अभी इसे अपना लोग काम छोड़के, काम से छुटी लेके, दीवाली की छुटी लेके, अभी इसे गाउ क्यों जा रहे हो, ये बताओ अरे जब दिवाली का बक्त नजदीग आता है यानि के दिवाली के तीन-चार दिन रह जाते तब ही अपने लोग काम से छुटी लेके गाह में चल देते केजरी बाल जी ये तुमारी सोच है मेरी सोच तो कुछ और ही है देखो मैं जिस तरीके से काम के टेम्पे मेनत करके भरपूर काम करता हूँ उसी तरीके से कोई भी त्योहार आता है उसे मन से त्योहार को मनाता हूँ अब बले ही त्योहार के यानि के दीवाली के दस बारा द जो लगन से, मन से, तयोहार को ना मनाया जाए। दिवाली आप सही कहा रहे हो साल में एक बार आती है तो दिवाली के तयोहार को अच्छी तरीके से मनाएंगे अपना लोग जल्दी जा के अच्चा कर रहे हैं। और सिवराज सिंग जी आप ये थैले में क्या ले जा रहे हो सहर से? कुछ नहीं अगलेस कुछ थोड़े से सहर से खरीद के गाउ में पटा के ले जा रहा हूँ गाउ में इन पटागों को बेचूंगा जाके सहर में पटा के सस्ते दाम में मिल गए हम में में करके बेचूंगा बा सिवराज सिंग जी तुम तो आम के आम गुड़ियों के दाम करोगे मतलब सहर से भी मजदूरी कमा के पैसा कमा के ले जा रहे हो और फिर उसी पैसे से पटा के करीद के गाउ में पटा के बेचों के महेंगे रेट में फिर और कमाई करोगे तुम तो आम के आम खुटलियों किताम कर रहे हो तो योगे जी एक बात बताओ तुम्हें कोई सामान खरीदने के लिए सिवराज सिंगी ने मना किया था भई उनका दिमाग में ये बात आ गई हमारे दिमाग में ये बात नहीं आई नहीं तो हम भी पटा के खरीद के यहां से ले जाते और गाउ में ले जाके पटा के बेशते क्योंकि यहां पर पटा के सस्ते मिलते सहर में और गाउ में महें करके बेशते हैं अपना लोग क्यों मोदे जी तो आराम से दिवाली बनाएंगे गाओं में जाके और मैं लोगों वीडियो लेंक और चैनल को सब्सक्राइब करूँ नहीं दोनों की देन हैं जो में यह मेरी सेकल बिल्कुल तेली हो गयी अरे मोदेजی मैं तो आपकी साइकल पर पहले से आगे बैटा हुआ था और और योगी जी मैं ऐसी बैटा था ये बताओं मैं ऐसी बैटा था अरे जब मोदी जी ने मुझसे बोला कि आकर साइकल पर पीछे बैट जाओ कुछ नहीं होगा साइकल में तो मैं पीछे चलती साइकल पर बैट गया अब साइकल का हाल देखी रहे हो देखो राओर साइकल का हाल तो आम देखी रहे हैं एक बात मैं बता देता हूँ जब से मैंने ये सैकल खरीदी थी, हमेशा तुम दोनों को बैठा कर मैं चलाता था, अब ये मेरी सैकल खराब हो गई, तेरी मेरी हो गई, इसको रिपैर कराने में जितना पैसा लगेगा, पीनों लोग पराबर का पैसा दिंगे, बता देता हूँ मैं, अगलेज कितनी देर मे मेरी सैकल रिपैर करना सुरू करोगे, और ये बताओ, इसे रिपैर करने में कितना खर्चा आ जाएगा, मैं इनसे पैसे लूँ जला, देखो मोदी जी, मैं लालु जी के सैकल के पैए को रिपैर कर रहा हूँ, इसके रिपैर होने में थोड़ा ही बक्त तोर लगेगा, उस है तीनों लोग यहाप अपने काम से काम रखो दूसरे के बीच में मत बोलो लो यह तुम्हारा पैया रिपेर हो गया साइकिल का इसको लेकर जाओ अगले तो लालो जी ठीक कह रहा है तीन अजार रुपए ले लो तीन अजार रुपए बिल्कुल ठीक है साइकिल कर रहे के और मैं लोग वीडियो को लैग करो चैनल को सब्सक्राब करो अरे मोदी जी हम आजी से तुम्हारे खेत पर काम करना चोड़ना है ये कोई बात है इतना काम खेत पर कोई कराता है अरे हमारे सर पर टोकरी पर इतना इतना गोबी लाग दिया तुमने कि हम से चलना दुस्भार है मैं तो आजी से काम चोड़ना हूँ क्यों क्या कहते हो र अरे क्या बताऊ योगी जी मेरे तो सर पर इतना बजन रखा है कि मेरी तो अब आज भी नहीं निकल पा रही है ऐसा लग रहा है कि सर पर कोई पाहण रखा हुआ है इतना गोबी सर पर कोई लागता है जितना गोबी ये मोदी जी टोकरी में करवा के हमारे सिर पर रखकर मंड गोबी रखा हुआ हैं और जब मैं अपने सर पर इतना गोबी ढो सकता हूं तुम क्यों नहीं ढो सकते और यह गोबी को तुम फिरी में थोड़ी ढोती हो अरे 200 रुपए हर दिन मैं तुम्हें द्यारी दीता हूं खेत से गोबी को मंडी तक पहुचाने के लिए अरे मोदी ज जैताओं के इंसानों पे भी ओवर्लोड पे चालान कटना चाहिए अगर ऐसा हो जाएगा तो मोदी जी सबसे पहला चालान आपी का कटेगा लेकिन योगी जी एक बास समझ में नहीं आती अरे अपना दोनों तो 50-50 किलो गोबी सर पे ले जा रहें ये देखो पूरा एक जाकत है इन मोदी जी के अंदर अरे बो तो ये राओन हमें दिखाने के लिए दोते हैं दिखाने के लिए मतलब समझा नहीं दिखाने से मेरा मतलब है पहले इनके पास गोबी खेत से मंडी तक धोने बाले पूरे 15 लोग हुआ करते थे जिनमें केजरी बाल, अकलेस, मैं तो कल से काम छोड़ ला हूं, देगो योगी जी काम मत छोड़ो, बिलकुल भी मत छोड़ो काम को, कल से मैं तुम्हारे ऊपर 25 किलो बजल लादा करूँगा, 50 किलो नहीं लादा करूँगा, लेकिन काम मत छोड़ो, और भाई लोगो वीडियो को लाइक करो, चैनल को को थोड़ा तेक चलाओ थोड़ा हलके चला रहे हो क्या गजब की सैकिल चलाती हो तुम मजं़ा आजाता है तुमारे साथ पीछे बैटके सैकल पर यह जी तुम्हें तो मजं़ा आ तबी आता है जब मिल बैठती है तीनो यार मैं तुम और योगी जी बैसे मोधी जी स्टेंप तीनो लोग एक साथ मत बैठा करो साइकल पर ट्राफिक की चेकिंग बहुत हो रही है आज कर कहीं अपनी भी सैकल का कभी कोई चालान न कार दे अरे राहुन क्या सुवे साम नास्ते में नीन खाती हो जो इतनी कड़वी बाते करती हो तुमने चालान का नाम लिया बोदे को चार-चार पुलिस वाले अपनी सैकल की तरफ पड़े चले आ रहे हैं सब इस्पेक्टर अगले जिनकी सैकल रुकबाओ रुकबाओ सैकल को ये तीन-तीन लोग एक सैकल पर फिर रहे हैं रोको भई रोको अपनी सैकल को रोको यहीं पर रोक तो फिलकुल जी बोली हैं आप सब लोग इगटे हों के कैसे फिर रहे हैं कोई बात हो गई अरे बात हो गई का क्या मतलब है एक साइकल पर तीन तीन लोग फिर रहे हो साइकल को बस बना रखा है तुमने ओबर्लोड पर तुम्हारा चालान कटेगा अरे इस्पेक्टर अमिस्सा जी ये सब इस्पेक्टर अखलेश जी क्या कह रहा है भई मोटर साइकल पर तीन सबारी होती है ये तो अवरलोड का चालान करता है ये तो साइकल है साइकल पर काई का चालान अरे भई मोटी जी तुम्हारे मेरे तालुकात अच्छी है इसलिए मैं तुम्हें बता देता हूँ आज से साइकल पर भी चालान कट रहा ए साइकल पर सिर्फ दो ही सरारी बैठ सकती है तीजरी होगी तो चालान कटेगा और अमिसाजी इन मोधी जी को ये भी बता दो आब थोड़े दिन बाद साइकल पर हैलमेट का भी नियम चालू होने बाला है बिना हैलमेट के सैकल नहीं चला सकती अरे लालू जी अभी से क्यों डरा रहे हो पब्लिक को सैकल पर हैलमेट का नियम आने में अभी थोड़ा टैम लगेगा सरकार सोच रही है तुम तो अभी से डराने लगे हम जंता को हमें साजी इस बार छोड़ दीजी अब हमें नियम का पता चल गया हम सवारी अब दो ही लेके चला करेंगे सैकल पर चलो मोदी जी मेरे तुमारे बहुत पुराने तालुक आते हैं इसलिए मैं आस तो छोड़ ला हूँ आगे अगर तीन सवारी दिख गई मुझे सैकल पर तो मैं चालान कार दूँगा भाई लोगो प्रो चैनल को सब्सक्राब करो